नमस्कार, क्रिकेट का महाकुंभ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ राजश्री धवाईत और मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं हितेंद्र, मेरे सहयोगी। जी हाँ, मैच चल रहा है। आज दो मैच खेले जाने हैं, एक मैच जो दो बजे शुरू होगा और एक मैच जो अभी चल रहा है। लखनऊ में ये मैच खेला जा रहा है। सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं। नीदरलैंड और श्रीलंका की टीम आमने सामने है। लखनऊ में ये मैच चल रहा है। आपको बता दें कि इस बीच ये बड़ी खबर, नीदरलैंड ने अपने लगभग छह विकेट जो है गवा दिए हैं। अगर हम रनों की बात करें तो 120 रन लगभग टीम ने अब तक बनाए हैं। नीदरलैंड वही टीम है जिसने इससे पहले साउथ अफ्रीका को हराया है हितेंद्र, और साउथ अफ्रीका भी आज मैच खेलेगी, लेकिन पहला मैच चल रहा है वो नीदरलैंड और श्रीलंका के बीच चल रहा है और नीदरलैंड ने साउथ अफ्रीका को इससे पहले हराया था। तो चलिए उस बड़ी खबर को भी हम दिखाएंगे, लेकिन दूसरा मैच जो है वो दो बजे शुरू होगा और एक सौ उन्यासी रन हो गए हैं अब और छह विकेट नीदरलैंड ने गंवा दिए हैं। स्कॉट एडवर्ड्स जो है वो 16 रन बनाकर आउट हो गए। पिछले बार इनका प्रदर्शन अच्छा था। तो वर्ल्ड कप में नीदरलैंड वर्सेस श्रीलंका, ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। एक सौ उन्यासी रन पर नीदरलैंड ने छह विकेट गंवा दिए हैं। तो नीदरलैंड पहले आपको बता दें कि इस बैटिंग कर रही है और उससे अगर साउथ अफ्रीका की बात करें तो साउथ अफ्रीका की टीम को नीदरलैंड ने हराया था। तो ये मैच भी काफी अहम है। श्रीलंका भी है यहाँ पर, श्रीलंका भी कड़ी टक्कर दे रही है। इससे पहले साउथ अफ्रीका के साथ श्रीलंका भी मैच खेल चुकी है, अच्छा प्रदर्शन देखने को मिला था। तो ऐसे में इस मैच पर नजर बनी रहेगी। चलिए अब दो बजे जो मैच शुरू होना है उसकी भी बात कर लेते हैं। आपको बता दें कि वानखेड़े स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा। इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका की टीम आमने सामने होगी। अब चलिए बात कर लेते हैं इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका की। जी हाँ, दोनों ही टीमें आमने सामने होंगी। इंग्लैंड पिछले बार की विश्व विजेता है और साउथ अफ्रीका ने अभी विश्व कप में हितेंद्र देखे तो सबसे ज्यादा रन अभी तक बनाए हैं। चार सौ अट्ठाईस रन का स्कोर इन्होंने खड़ा किया था। वो अब तक जितने भी मैच हैं उसमें सबसे ज्यादा रन वो रहे हैं। तो किस तरह से देख रहे हैं आज के इस मैच को आप?
बिल्कुल, आज का ये मैच जो है वो काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है क्योंकि एक तरफ साउथ अफ्रीका है और एक तरफ इंग्लैंड है।
हम्म हम्म
दोनों ही टीमें छोटी टीमों से हार चुकी हैं। तो ऐसे में अगर मैं यहाँ पर जिक्र करूं इंग्लैंड का, तो इंग्लैंड का मनोबल तो काफी डाउन यहाँ पर नजर आ रहा है, लेकिन बेन स्टोक्स आज हो सकता है कि वो खेलते हुए दिखाई दें, तो एक नया बदलाव टीम में होगा।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हाँ, देखने को मिला।
तो कोशिश यही रहेगी कि जीत हासिल की जाए।
हाँ हम्म
लेकिन वहीं साउथ अफ्रीका की बात करें तो साउथ अफ्रीका भी एक छोटी टीम से हार चुकी है, लेकिन मनोबल में कोई खास कमी मुझे लगता है कि दिखाई नहीं देगी।
हाँ बिल्कुल हाँ।
साउथ अफ्रीका की टीम बड़े स्क्वाड खड़ा कर रही है।
अब बिल्कुल, और हाँ, और साउथ अफ्रीका कहीं ना कहीं इस विश्व कप में अपने आप को सेमीफाइनल की रेस में मान रही है। वो अलग बात है कि वो एक मैच हार गए और तीन मैच उसने जीते थे, तो अब चौथा मैच भी वो जीत जाते तो शायद वो इंग्लैंड और न्यूजीलैंड की सॉरी इंडिया और न्यूजीलैंड की बराबरी वो कर सकती थी दोनों के अगर हम पॉइंट देखें तो।
हाँ।
आ, अगला अगर हम देखें तो इनके बीच जो मैच है वो दिलचस्प हो सकता है। दोनों ही टीमों के पिछले मुकाबलों में बड़ा उलटफेर देखने को मिला था। मुकाबला कड़ी टक्कर का होने का आसार है। ऐसा इसलिए क्योंकि इन दोनों टीमों के बीच अब तक खेले गए वनडे क्रिकेट में हार जीत का अनुपात लगभग बराबर रहा है, यानी कि दोनों कड़ी टक्कर दे सकती हैं।
बिल्कुल चार तीन का अनुपात इनके बीच में है तो
हाँ बिल्कुल। चलिए अगर हम ग्राफिक्स के जरिए भी दर्शकों को बता दें कि किस तरह का इनका जो रिकॉर्ड रहा है, वनडे World Cup का ये बीसवां मैच है, नीदरलैंड से हार के बावजूद फॉर्म में है साउथ अफ्रीका, ऐसा हम कह सकते हैं, बिल्कुल ठीक भी है। South Africa team points table में तीसरे नंबर पर है, बिल्कुल सेमीफाइनल की रेस में ये है और पॉइंट्स टेबल में छठे नंबर पर टीम इंग्लैंड है और पिछले बार की विश्व विजेता है, न्यूजीलैंड को हराकर ये विश्व विजेता बनी थी। टॉप चार की रेस के लिए मुकाबला काफी अहम हो जाता है हितेंद्र, क्योंकि पॉइंट्स टेबल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो टॉप चार में अगर इंग्लैंड को पहुंचना है तो मैच ये जीतना होगा कहीं ना कहीं। साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड की टक्कर होनी है। चलिए संभावित प्लेइंग इलेवन भी हम दिखाएंगे। वानखेड़े स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा। संभावित प्लेइंग इलेवन की अगर हम बात करें तो इंग्लैंड के पास भी अच्छे प्लेयर्स हैं और साउथ अफ्रीका की अगर हम बात करें तो उसके पास भी अच्छे प्लेयर्स हैं। आज आप देख सकते हैं इंग्लैंड की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, शादाब खान यहाँ पर गलत है, ये पाकिस्तान के बल्लेबाज हैं, लियम लिविंगस्टोन है वो खेल रहे हैं यहाँ पर।
हाँ।
एक बार देखें इंग्लैंड की क्या कुछ है ये प्लेइंग इलेवन।
बिल्कुल जोस बटलर हैं, कप्तान हैं इनके, जॉनी बेयरस्टो हैं, डेविड मलान हैं, जो रूट अच्छा अच्छे खिलाड़ी हैं, हैरी ब्रोक हैं, लियम हैं, मोइन अली शानदार प्रदर्शन अपना दिखाते हैं जब फॉर्म में होते हैं तो।
बिल्कुल, हाँ। हाँ। बिल्कुल,
सेम करन है, क्रिस वॉक्स हैं, मार्क वुड और रीस टॉपले। अब साउथ अफ्रीका की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की अगर हम बात करें तो टेम्बा कप्तानी कर रहे हैं और डीकॉक देखिए तीन मुकाबलों में दो शतक हैं इनके और बहुत ही शानदार प्रदर्शन इनका देखने को मिल रहा है।
हाँ,
एडन मार्कराम है, बहुत अच्छी प्रदर्शन करते हैं, रासी वैन डेर डुसेन है, हेनरिक क्लासेन है और मार्को जॉनसन है, केशव महाराज हैं, कैसिको रबाडा, गेराल्ड कोएत्जी हैं और लुंगी एनगिडी हैं। ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है। हालांकि टॉस के बाद ही प्लेइंग इलेवन जो है वो डिसाइड होती है।
हाँ, डिसाइड हो जाएगी।
तो साउथ अफ्रीका
लेकिन चलिए बेन स्टोक्स खेल रहे हैं जैसा कि आपने बताया, तो वो काफी अहम हो जाते हैं। वो शायद आईपीएल में, अब सॉरी माफ कीजिएगा, अभी इस बार के विश्व कप में उन्होंने शायद, शायद ये एक भी मैच नहीं खेला, आज ये शुरुआत करने जा रहे हैं, बिल्कुल, तो उन पर नजर कहीं ना कहीं बनी रहेगी।
नहीं, अभी तक एक भी मैच नहीं खेले, आज पहला मैच उनका होगा।
चलिए अगर हम बात करें साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड की, तो आप किस तरह से देखते हैं हितेंद्र, क्योंकि साउथ अफ्रीका की जो टीम है इस बार जिस तरह से परफॉर्म कर रही है वो अब कहीं ना कहीं अच्छा खेल रही है। नीदरलैंड के साथ जो उसका मुकाबला हुआ था वो बारिश की वजह से थोड़ा वो उलटफेर वहां पर देखने को मिल गया था, ऐसा हम कह सकते हैं।
देखिए कई चीज़ें होती हैं राजश्री।
हम्म,
अगर हम बात करें दक्षिण अफ्रीका की जो टीम है, साउथ अफ्रीका जब भी खेलती है वो बहुत अच्छा खेलती है।
हाँ, हम्म, हम्म,
वो बात अलग है कि फाइनल तक पहुंचना उसे नसीब नहीं हो पाता है, लेकिन खेलती अच्छा ही है, किसी भी टूर्नामेंट में अच्छा खेलती है।
हाँ, बिल्कुल, हाँ,
और इस बार की अगर बात करें तो इस बार तो बड़े स्कोर खड़ा कर रही है साउथ अफ्रीका की टीम। तो आज ये देखने वाली बात होगी कि किस तरह का मुकाबला वहां पर देखने को मिलेगा और जिस तरह की संभावनाएं हैं, क्योंकि बल्लेबाजी को सपोर्ट करने वाली पिच बताई जा रही है, तो ऐसे में एक बड़ा स्कोर वहां पर खड़ा हो सकता है।
हम्म। हम्म।
और ये भी संभावनाएं हैं कि अगर कोई भी टीम जो भी वहां पर टॉस जीतेगी तो पहले गेंदबाजी करने का फैसला ले सकती है।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हाँ।
तो ऐसे में जो पहले टीम वहां पर खेलेगी उसके पास एक बड़ा स्कोर खड़ा करने के अलावा और कोई विकल्प भी नहीं है, तो बड़ा स्कोर खड़ा करना ही पड़ेगा।
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल।
और साउथ अफ्रीका के जो खिलाड़ी हैं वो अच्छा खेल भी रहे हैं।
हाँ।
जिस तरीके से हमने देखा कि जो ओपनर डिकॉक उनके वो काफ़ी अच्छी प्लेइंग कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म।
तीन मैच अभी तक खेले, दो दो में उनका शतक।
बिल्कुल।
तो आज देखने वाली बात होगी कि क्या आज एक बार फिर से वो शतकीय पारी खेलते हैं, और अगर शतकीय पारी नहीं भी खेलते हैं तो उन पर उम्मीदें जरूर होगी टीम को कि टीम बड़ा स्कोर खड़ा करे।
हम्म।
और ये हालांकि देखने वाली बात रहने वाली है क्योंकि दोनों ही टीमें मजबूत टीमें हैं। इंग्लैंड को हल्के में नहीं लिया जा सकता, भले ही अभी तक दो मैच हारी हो इंग्लैंड की टीम, लेकिन हल्के में बिल्कुल नहीं लिया जा सकता।
बिल्कुल। हम्म।
मनोबल डाउन है, कोशिश यही रहेगी इंग्लैंड की कि मनोबल ऊंचा किया जाए इस जीत के साथ और विश्व कप में एक अपनी शानदार परफॉर्मेंस के जरिए अपनी एक छाप छोड़ी जाए और मजबूत दावेदारी पेश की जाए टाइटल के लिए, क्योंकि पिछली बार की विजेता है।
बिल्कुल। हम्म।
तो ऐसे में बिल्कुल ये नहीं चाहेगी कि शर्मनाक स्थिति में आए और बाहर जाए इस टूर्नामेंट से, बिल्कुल भी ऐसा नहीं चाहेगी इंग्लैंड की टीम।
बिल्कुल। हम्म।
और वहीं साउथ अफ्रीका की टीम, क्योंकि पिछला मुकाबला हारी है, तो साउथ अफ्रीका ये पूरी कोशिश में रहेगी कि इस मुकाबले को जीता जाए और फिर से वही कमबैक, वही वापसी हो, वही शानदार तरीके से परफॉर्म किया जाए इस टूर्नामेंट में, इस मैच में, इस मुकाबले में, क्योंकि हर एक मुकाबला काफ़ी अहम होता है।
जी। हाँ।
जिस तरीके से देखने को मिल रहे हैं इस बार के वर्ल्ड कप में, जिस तरीके के मुकाबले देखने को मिल रहे हैं।
हाँ।
और एक और बात मैं रांची यहाँ पर नोटिस करने वाली बात रहने वाली है, क्योंकि वर्ल्ड कप के मैंने अब तक जितने भी मुकाबले हुए हैं, ज़्यादातर मुकाबलों में ये देखने को मिला कि अगर आपके टॉप ओपनर्स अच्छा खेल रहे हैं, उनमें से कोई भी एक विकेट जाता है या दो विकेट चले जाते हैं शुरुआत में, तो उसके पीछे पूरी की पूरी टीम जा रही है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। हाँ। हाँ हाँ हाँ। बिल्कुल। हाँ।
चाहे वो ऑस्ट्रेलिया की टीम हमने देखी हो, इवन इंडिया की टीम को भी हमने देखा हो, अगर शुरुआत के बल्लेबाज नहीं संभल रहे हैं तो फिर मुश्किल हालात पैदा हो जाते हैं।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
ऐसे ही पाकिस्तान में भी हमने देखा और और तमाम टीमें इसी तरह से लड़खड़ाती हुई सी, ऐसा लग रहा है जैसे बहुत ज्यादा मानसिक दबाव खिलाड़ियों के ऊपर एकदम से आ जाता है।
हाँ। मतलब टीम लड़खड़ा जाती है, बिल्कुल लड़खड़ा जाती है। हाँ। हाँ हाँ। बिल्कुल। और इंडिया ने संभाला था मैच, जब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वो खेल रहे थे मैच, तीन विकेट गिरने के बाद इंडिया ने वो मैच संभाला था, ऐसा हम कह सकते हैं।
बिल्कुल,
और ये बहुत कम हो पाता है।
क्योंकि वहां तो शुरुआत में ही हमारे विकेट गिर गए थे, तो इसलिए बीच में संभल गया मैच।
हाँ बिल्कुल। और टॉस को लेकर भी, हाँ बिल्कुल नितिन, आगे भी हम बात करेंगे टॉस को लेकर, शायद जानकारी है। कमल मेरे सहयोगी इस वक्त न्यूज रूम से लाइव जुड़े हुए हैं। कमल, क्या टॉस हो गए हैं, क्या कुछ कहेंगे आज के मैच को लेकर?
और राष्ट्र इंग्लैंड ने टॉस जीता है और गेंदबाजी का फैसला किया है। मुझे लगता है बिल्कुल सही फैसला है, क्योंकि मुंबई का मैदान छोटा है और गेंदबाजी यहाँ पर टीमें ज़्यादा करना चाहती हैं।
हाँ।
पिछले पाँच में से चार मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। लाइट्स का मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, क्योंकि लाइट्स ज़्यादा नीचे नहीं है, ऊपर है, तो आराम से बैटिंग यहाँ पर हो सकती है, बल्ले पर गेंद आते है, तो फैसला बिल्कुल ठीक है।
हम्म हम्म।
यानी कि साउथ अफ्रीका पहले बल्लेबाजी करेगी। एक चेंज है, आज बवूमा नहीं खेल रहे हैं, उनकी जगह मार्करम को आज कप्तान बनाया गया है।
हम्म हम्म हम्म।
वो बीमार बताए जा रहे हैं, उसकी जगह आज मार्करम टॉस पर आए हैं और उन्होंने ये जानकारी दी है, यानी कि एक फोर्स चेंज यहाँ पर करना पड़ा है।
हाँ।
रीजा हेंड्रिक्स आज खेल रहे हैं, यानी कि क्विंटन डिकॉक की जो साझेदारी होती है बवुमा के साथ वो कहीं ना कहीं आज नहीं देखने को मिलेगी। एक चेंज साउथ अफ्रीका की तरफ से है, लेकिन इंटरेस्टिंग ये है कि दोनों ही टीमें छोटी टीमों से मैच हार कर आ रही हैं, यानी कि मानसिकता कैसी होगी ये देखना बहुत दिलचस्प होगा।
हम्म। ठीक है, कमल बने रहेगा।
अफगानिस्तान ने
दर्शकों को भी बता देते हैं कि टॉस हो गया, इंग्लैंड ने गेंदबाजी का फैसला लिया है और दक्षिण अफ्रीका जो है बल्लेबाजी करती हुई नजर आएगी। तो इंग्लैंड ने गेंदबाजी चुना है और जैसा कि कमल इस फैसले को सही बता रहे हैं, लेकिन कमल आप इस बात से भी सहमत होंगे कि ये जो पिच है वानखेड़े स्टेडियम की जो पिच है वो चेजिंग टीम के लिए भी फायदेमंद रही है कई बार।
बिल्कुल चेजिंग टीम के लिए फ़ायदेमंद रही है। जैसे बताया कि पाँच में से चार मैच लास्ट के वो टीम जीती है जिसने बाद में चेज किया है, यानी कि इंग्लैंड को फ़ायदा है।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
कल हम जब बात कर रहे थे कि बाबर आजम ने गलती कर दी टॉस जीतकर आपने ऑस्ट्रेलिया को एडवांटेज दे दिया, वो पिच बाद में बैटिंग करने के लायक नहीं थी, लेकिन मुंबई का इतिहास रहा है।
हाँ। हम्म।
चाहे आप 2011 का वर्ल्ड कप फाइनल देखें, इसी पिच पर खेला गया था, भारत ने आसानी से दो सौ पिचहत्तर का टारगेट चेज कर दिया था। बड़े बड़े टारगेट इस मैदान पर चेज हुए हैं, तो मुझे लगता है फैसला ठीक है, लेकिन साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड दोनों ही टीमें स्ट्रॉन्ग है। फिफ्टी फिफ्टी का ही चांस मुझे लग रहा है, क्योंकि दोनों टीमें छोटी टीम से हार कर आई, एक नीदरलैंड से एक अफगानिस्तान से, तो छोटे टीम से हारने का जो गम है उस वो टीम ज़्यादा बाउंस बैक करेगी। ऑस्ट्रेलिया ने दिखाया कि आप दो मैच हारने के बाद किस तरीके से उन्होंने बाउंस बैक किया, पाकिस्तान को अपने आसपास भी नहीं आने दिया उन्होंने, शुरुआत के दस ओवर से अटैकिंग गेम खेला और दोनों ही टीमों में यहाँ पर तो पिंच हिटर्स हैं, तो रनों की तो बरसात यहाँ पर होगी।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल, और आज इंग्लैंड में आदिल रशीद भी खेल रहे हैं। जैसा कि आपने कप्तान का कहा कि साउथ अफ्रीका के कप्तान आज नहीं खेल रहे हैं हितेंद्र, उनकी जगह रीजा हेंड्रिक्स को मौका दिया गया।
हम्म।
वैसे ही अगर हम इंग्लैंड की बात करें तो आदिल रशीद भी आज खेल रहे हैं। कमल, हाँ।
बिल्कुल आदिल रशीद देखिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है और खासकर भारतीय पिचेस पर वो भी आईपीएल में कई मैचेस उन्होंने खेले हैं, वो अच्छे से जानते हैं और इंडियन पिचेस ज़्यादातर स्पिनर्स को सपोर्ट करते हैं।
खेल चुके हैं, हाँ हाँ हाँ।
मुंबई के पिच में ज़्यादा टर्न होगा नहीं, लेकिन जो बीच के ओवर होते हैं जिसकी हम बात करते हैं कि बीच के ओवर स्पिनर्स के होते हैं, वहाँ पर वो रोक लगा सकते हैं।
हम्म।
हमने देखा कि राशिद खान जब गेंदबाजी कर रहे थे तो इंग्लैंड के सामने किस तरीके से इंग्लैंड की टीम वहाँ पर धराशायी हो गई थी।
बिल्कुल।
अकेले राशिद खान और मुजीबुर रहमान ने इंग्लिश बल्लेबाजों को आउट कर दिया था।
हम्म हम्म।
केशव महाराज जो कहीं ना कहीं भारत से ताल्लुकात रखते हैं, उनको भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है कि किस तरीके से बल्लेबाजों को रोका जा सकता है।
हम्म।
तो स्पिनर्स का यहाँ पर बहुत क्रूशियल रोल होने वाला है। इक्का दुक्का मैदान को छोड़ देता, बाकी आप जानते हैं कि एशियन कंडीशन से भारतीय गेंदबाजों का या स्पिन गेंदबाजों का दबदबा यहाँ पर देखने को ही मिलता है। तो आज मुकाबला अच्छा होगा केशव महाराज वर्सेज आदिल रशीद के बीच।
बिल्कुल, और एक तरह से देखा जाए हितेंद्र तो ये मैच रोमांचक इसलिए भी है कि दोनों, जैसा कि अभी कमल कह रहे थे कि दोनों ही टीमें जो हैं वो छोटी टीमों से मैच हार कर आई है, लेकिन इंग्लैंड का हम रिकॉर्ड देखें तो हर विश्व कप में इंग्लैंड किसी ना किसी छोटी टीम से मैच हारती ही है, लेकिन वो कमबैक बड़ा शानदार करती है। लेकिन साउथ अफ्रीका के साथ ये पहली बार देखने को मिला, तो उस लिहाज से आप किस तरह से देख रहे हैं आज के मैच को? और दूसरी बात ये कि इंग्लैंड की अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो वो बहुत बेहतर नहीं है इस बार के वर्ल्ड कप में।
बिल्कुल मुझे यही डर है अब इंग्लैंड के लिए, अगर मैं इंग्लैंड के पक्ष से बात करूं, क्योंकि कमल कह रहे थे कि यहाँ पर बाद में अगर बल्लेबाजी करती है कोई भी टीम तो उसको मदद होती है, लाइट से कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
हम्म। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
बाबर आजम की गलती यहाँ पर ऐसा नहीं है जैसे बाबर आजम ने गलती की, लेकिन मुझे डर ये है कि जिस तरीके से साउथ अफ्रीका की टीम बहुत शानदार बल्लेबाजी कर रही है और एक बड़ा टारगेट आपके सामने खड़ा कर दे रही है, तो अगर यहाँ पर 400 का स्कोर खड़ा कर दिया साउथ अफ्रीका ने या उससे भी बड़ा टारगेट अगर दे दिया तो फिर मानसिक दबाव होगा इंग्लैंड की टीम पर और यहाँ पर जीतना उतना मुश्किल नहीं होगा।
हम्म। हाँ। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अगर वहीं इंग्लैंड की टीम साउथ अफ्रीका को रोक देती है 300 के पहले, ढाई सौ पौने तीन सौ के बीच में दो सौ पिचहत्तर अस्सी के आसपास, तो फिर मुझे लगता है कि ये फैसला सही साबित हो सकता है जो फैसला लिया है इंग्लैंड ने पहले गेंदबाजी करने का।
हाँ। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल।
तो यहाँ पर अब देखने वाली बात यही है कि इंग्लैंड के गेंदबाज कितना शानदार प्रदर्शन यहाँ पर करते हैं, क्या वो टारगेट एक बड़ा टारगेट खड़ा करने से साउथ अफ्रीका की टीम को रोक पाते हैं या नहीं, क्योंकि साउथ साउथ अफ्रीका की टीम पर हमें कोई संदेह नहीं करना चाहिए, कोई शक नहीं करना चाहिए।
करते हैं हाँ। हम्म। हम्म।
वो बहुत अच्छी फॉर्म में खेल रहे हैं, भले ही पिछले बार का मुकाबला जो है वो हारे हैं, एक छोटी टीम से हार गए हैं, लेकिन वहाँ पर एक बड़ा उलटफेर मौसम का भी वहाँ पर बड़ा दखल देखने को मिला।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
तो ऐसे में आज का मुकाबला काफ़ी अहम रहने वाला है, काफ़ी महत्वपूर्ण, और वानखेड़े की पिच है, तो देखना होगा कि कितना बड़ा स्कोर साउथ अफ्रीका की टीम अब खड़ा करती है। और शुरुआती 10 ओवर बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, अगर उन शुरुआती 10 ओवरों में कोई विकेट अगर इंग्लैंड के खाते में नहीं आता है तो बहुत ही मुश्किल आज इंग्लैंड के लिए रहने वाली है।
बिल्कुल। हाँ। हाँ। हम्म हम्म। हाँ। बिल्कुल, और मेरे ख्याल से मुंबई में शायद ये पहला ही मैच खेला जा रहा है इस वर्ल्ड कप का, अगर हम देखें हितेंद्र, तो ये पहला मैच है, इससे पहले मुंबई में कोई मैच नहीं खेले गए हैं, आज ये पहला मैच होना है मुंबई में। और दूसरी बात ये भी है कि इस पिच को अगर हम देखें कमल, तो इस पिच ये पिच किसके लिए ज्यादा फायदेमंद साबित हो सकती है, चाहे गेंदबाजों के लिए या बल्लेबाजों के लिए?
हाँ देखिए, बल्लेबाजों के लिए पिच ज़्यादा फ़ायदेमंद है, लेकिन चीज़ यहाँ पर ज़्यादा आसान हो जाता है क्योंकि जो हल्की फुल्की बॉल हरकत करती है वो पहले इनिंग में कर लेती है, दिन में कर लेती है, लेकिन यहाँ पर लाइट्स का फ़र्क नहीं पड़ रहा।
हम्म। हम्म।
जैसे हम बाकी मैदानों पर देख रहे हैं पूरे विश्व कप में कि जब लाइट्स ऑन होती है तो बल्लेबाजी मुश्किल हो जाती है, हर मैदान पर हमने देखा।
हाँ। बिल्कुल हाँ।
लेकिन आज के मैदान में जो रिकॉर्ड रहा है वो ऐसा नहीं रहा कि बल्लेबाजी मुश्किल हो जाएगी बाद में, बल्कि यहाँ पर बल्लेबाजी करना आसान हो जाता है। लेकिन कुछ कह नहीं सकते कि पिच किस तरीके की है, क्योंकि इस पर कोई मुकाबला खेला नहीं गया। महाराष्ट्र में मुकाबला ज़रूर हुआ था, लेकिन वो पुणे की पिच थी, वहाँ पर कंडीशंस बिल्कुल डिफरेंट थी, बल्लेबाजी के लिए बहुत अच्छी बैटिंग पिच थी वो वहाँ पर।
हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन अभी तक का जो इतिहास है वानखेड़े का, वो कहीं ना कहीं चेजिंग के लिए आसान है, बल्लेबाजों के लिए बहुत आसानी यहाँ पर हो जाती है।
बिल्कुल।
तो गेंदबाजों को थोड़ी मेहनत यहाँ पर करनी पड़ेगी, तो ऐसे में स्पिनर्स का रोल बहुत अहम हो जाता है, क्योंकि जब तेज़ गेंदबाज लगातार पिट रहे होते हैं तो एशियन कंडीशंस में स्पिन गेंदबाज बहुत कारगर साबित होते हैं, चाहे वो आप आर अश्विन की बात कर लें, कुलदीप यादव की बात कर लें, या दूसरी टीमों के जो स्पिन गेंदबाज है।
हम्म।
राशिद खान जो कहीं ना कहीं एक तुरुप का इक्का बनकर सामने आए हैं अफगानिस्तान के लिए, जिसने वर्ल्ड चैंपियन को मात दे दी।
बिल्कुल। हाँ।
तो स्पिनर्स का रोल बहुत अहम होने वाला है।
हाँ।
तो बल्लेबाजों के लिए यहाँ पर बल्ले बल्ले ज़रूर होगी, लेकिन स्पिनर्स के लिए मौका बन सकता है अगर वो सही टप्पा पर गेंद डालेंगे तो।
हम्म। चलो, इंडियन प्लेयर्स का आपने जिक्र किया है। अगला मुकाबला अगर हम देखें तो इंडिया का न्यूजीलैंड के साथ भी होना है, श्रीलंका के साथ भी होना है, इंग्लैंड के साथ भी होना है और साउथ अफ्रीका के साथ भी होना है। लेकिन अगर पहले दो मुकाबले हम छोड़ देते हैं तो कमल, अगला जो दो मुकाबला है वो साउथ अफ्रीका के साथ है और इंग्लैंड के साथ है, तो ऐसे में इंडियन टीम की भी नजर आज के मैच पर बिल्कुल रहेगी।
बिल्कुल रहेगी, क्योंकि देखिए भारत का जो पहले तो कल एक चुनौती उनके सामने है न्यूजीलैंड की, जो कहीं ना कहीं बुरे सपने से कम नहीं रही है न्यूजीलैंड की टीम।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हाँ हाँ।
साल 2003 में आखिरी बार किसी आईसीसी इवेंट में भारत ने न्यूजीलैंड को हराया था, तो आप लगा लीजिए 2003 का वो वर्ल्ड कप जब भारत फाइनल पहुंचा था और ऑस्ट्रेलिया से हार गया था।
हम्म।
समय काफ़ी बीत गया है, लेकिन समय चेंज भी होता है। एक राहत की बात ज़रूर ये है कि केन विलियमसन नहीं खेल रहे हैं। केन विलियमसन अगर इस टीम में होते राशिद तो कहीं ना कहीं सामने वाली टीमों के लिए और मुश्किल खड़ी हो जाती, लेकिन भारत भारत के लिए झटका हो चुका है,
हाँ। बिल्कुल, लेकिन हमारी टीम में हार्दिक पांड्या भी नहीं है कम, कमल,
बिल्कुल।
भारत के लिए झटका लग चुका है।
हमारी टीम में हार्दिक पांड्या भी नहीं है। आप उसे भी एक एक कहीं ना कहीं टेंशन मानिए। अगर हार्दिक पांड्या और जो तिगड़ी बनी हुई थी वो कॉम्बिनेशन बहुत बेहतरीन रहा है सारे मैचों को अगर हम देखें तो हार्दिक पांड्या नहीं खेलेंगे तो उसका भी नुकसान है टीम को।
देख देखिए बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि हार्दिक पांड्या आपको सात से आठ ओवर की गेंदबाजी करके देते हैं, बल्लेबाजी में जब आ, मौका मिलता है तो बल्लेबाजी करके देते हैं।
हाँ। हम्म।
शार्दुल ठाकुर से आप ऐसी उम्मीद बिल्कुल नहीं कर सकते।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं कर सकते।
मुझे लगता है शार्दुल ठाकुर खेल इसलिए रहे थे क्योंकि टीम जीत रही थी, जहां टीम हारेगी वहां शार्दुल का पत्ता कट जाएगा, और मुझे लगता है कल ऐसा होगा क्योंकि पिच ऐसी नहीं है कि आप शार्दुल को वहां पर लेके जाएं।
हम्म। हम्म।
तो सूर्य कुमार यादव का टीम में आना लगभग तय माना जा रहा है हार्दिक पांड्या की जगह, और शार्दुल की जगह या तो अश्विन खेलेंगे या मोहम्मद शमी खेलेंगे। चांसेस मोहम्मद शमी के ज़्यादा है क्योंकि धर्मशाला की पिच तेज़ गेंदबाजों के लिए मददगार साबित होती है। तो ऐसे में आप एक बल्लेबाज को बढ़ाकर शार्दुल की जगह एक तेज़ गेंदबाज को लेकर आएंगे, जो शमी कहीं ना कहीं एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, उन्हें अच्छे से पता है कि कहाँ पर गेंदबाजी करनी है।
बिल्कुल। हाँ।
आर अश्विन जरूर एक विदेशी टीम के सामने फैक्टर साबित हो सकते हैं, लेकिन धर्मशाला की पिच थोड़ी अलग है।
हम्म।
तो मुझे लगता है सूर्य कुमार यादव और मोहम्मद शमी की कल टीम में वापसी होगी, शार्दुल बाहर जाएंगे। हार्दिक पांड्या एक फोर्स चेंजर, उम्मीद करते हैं कि वो इंग्लैंड के खिलाफ होने वाले मुकाबले में वापसी कर जाएंगे, लेकिन भारत को संभल कर खेलना होगा क्योंकि न्यूजीलैंड की टीम बहुत खतरनाक है।
बिल्कुल। हाँ हाँ।
ऑन पेपर भले ही वो नहीं दिख रही, लेकिन जब आप उनके सामने चेस करने जाते हैं तो उसकी जो गेंदबाजी लाइनअप है वो आपको बिल्कुल खेलने का मौका नहीं देती, रूम आपको नहीं देती है, तो बहुत मुश्किल हो जाता है उनके सामने चेस करना।
बिल्कुल। हाँ। और बिल्कुल, और मुझे ये भी लगता है कि कमल, जो एक फ्लो होना चाहिए टीम का वो वाकई न्यूजीलैंड की टीम में देखने को मिल रहा है, चाहे वो बॉलिंग हो चाहे वो बैटिंग हो, एक फ्लो है उनके पास कि अगर एक प्लेयर जैसे केन विलियमसन आप नहीं खेलेंगे ऐसा कह रहे हैं, तो अगर वो नहीं खेलते तो उनका फ्लो टूट सकता है। जब विलियमसन खेल रहे थे इससे पिछले मैच में हमने देखा कि उनका फ्लो अभी भी बरकरार है, शुरुआत से जो उन्होंने लय पकड़ी है शायद वो टूटी नहीं है अब तक। अब देखिए, अगर हम हितेंद्र देखें आने वाले मैच की तो जो जो बड़े प्लेयर्स हैं, जैसे कि हम बात करें इरफान पठान की, वीरेंद्र सहवाग की, पाकिस्तान के प्लेयर आमिर की, तो इन सबका प्रिडिक्शन है कि चार टीमें उन, उनका कहना है कि सेमीफाइनल में ये पहुंच सकती है, जिसमें न्यूजीलैंड का नाम है, जिसमें इंडिया का नाम है, जिसमें साउथ अफ्रीका का नाम है, जिसमें श्रीलंका का नाम भी है। लेकिन अब इन्हीं टीमों के साथ अगला मैच होना है, यानी कि तमाम टीमें जो हैं वो सेमीफाइनल की दावेदार टीम है, तो ऐसे में इंडिया टीम कहां पर नजर आ रही है आपको?
देखिए राजश्री, अगला जो मुकाबला वो है आ, इस वर्ल्ड कप की अगर मैं बात करूं तो नंबर वन टीम है न्यूजीलैंड और वैसे भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है इस टूर्नामेंट में, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस न्यूजीलैंड की टीम कर रही है।
हम्म जी हाँ। बिल्कुल हाँ।
अगर मैं उनके खिलाड़ियों की बात करूं तो टॉप में या तो भारत के ज़्यादातर खिलाड़ी दिखाई दे रहे हैं, जो पॉइंट टेबल बनाया गया उसमें एक स्टेट्स बनाया गया, तो उसमें या तो सबसे ज़्यादा रन मारने में, विकेट लेने में या तो भारत के ज़्यादा खिलाड़ी दिखाई दे रहे हैं या फिर न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी दिखाई दे रहे हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ
तो न्यूजीलैंड के डी कॉनवे बहुत ही शानदार खेल रहे हैं, इसी तरह से और भी तमाम खिलाड़ी खेल रहे हैं।
हाँ।
तो यानी कि ये मान करके चलिए अगर आपको सेमीफाइनल में मुकाबला जीतना है तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छा उसका ट्रायल कह लो या प्रैक्टिस सेशन कह लो, प्रैक्टिस मैच कह लो, अपनी टीम के बारे में, अपनी टीम की परफॉर्मेंस के बारे में समझने के लिए, क्योंकि अब तक आप जिनसे भी खेले वो आपसे कहीं ना कहीं कमतर थे।
हाँ हाँ ट्राई हम्म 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 बिल्कुल हाँ हाँ बिल्कुल
और आज आ, मतलब जो कल होने वाला जो मुकाबला है, अगर कल आप ये मुकाबला खेल रहे हैं तो वो आपसे कहीं ना कहीं फिलहाल अगर देखा जाए तो बेहतर टीम है और उससे अगर आप जीतते हैं तो आप अपने आप में कहीं ना कहीं एक आत्मविश्वास टीम को मिलेगा बाकी की टीमों के खिलाफ, क्योंकि अच्छी टीमों के खिलाफ आपको खेलना है, साउथ अफ्रीका के खिलाफ आपको खेलना है, इंग्लैंड के खिलाफ आपको खेलना है, तो एक कॉन्फिडेंस कल के मैच से मिलेगा अगर कल भारत की टीम जीतती है।
हाँ हम्म बिल्कुल हाँ बिल्कुल हम्म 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 बिल्कुल हाँ
और जिस तरह से कमल बता रहे थे कि एक स्वाभाविक सा चेंज जो है वो दिखाई दे रहा है संभावित प्लेइंग इलेवन में, वो सूर्य कुमार को मौका मिलना ही चाहिए।
हम्म हाँ बिल्कुल मिलना चाहिए हाँ।
और दूसरी तरफ अगर तेज गेंदबाज की बात की जाए तो मोहम्मद शमी बहुत अच्छे इस पिच पर साबित हो सकते हैं कल के मुकाबले में, तो मोहम्मद शमी को भी मौका मिलना चाहिए।
हम्म
शार्दुल ठाकुर जो कि बहुत ही ज्यादा किफायती नहीं लग रहे हैं, तो उनको इस मैच में मुझे लगता है कि जगह नहीं मिलनी चाहिए।
बिल्कुल हाँ।
हार्दिक पांडे क्योंकि बाहर हैं, हार्दिक पांडे का अगर रिप्लेसमेंट करना है तो ये दो चेंज आपको करने ही पड़ेंगे, तभी आप जाकर के एक मजबूत,
हम्म बिल्कुल। और इन्होंने अगर ईशान के साथ रिस्क लिया ही था तो मुझे लगता है कि उन्होंने ईशान के साथ भी उस मैच में रिस्क लिया था जो उनके लिए इंपॉर्टेंट थी उस वक्त। भले ही टीम नहीं परफॉर्म कर पाई लेकिन वो मैच भी इंपॉर्टेंट था।
बिल्कुल।
टीम दावेदार रही है, इतने बार की विश्व कप रही है और वहां पर आप रिस्क ले रहे हैं, तो मुझे लगता है कि इसके पिछले मैच में भी रिस्क लिया जा सकता था और शायद अब वो परफॉर्म करने का मौका जब आ रहा है, क्योंकि न्यूजीलैंड वाकई फॉर्म में चल रही है, तो आपको सूर्य कुमार या फिर शामी को मौका देना चाहिए था। खैर ठीक है, अगर हम एक चीज और देखें हितेंद्र, इस बार हम टीम की बात करें तो जो मैं मैं कह रही हूँ कि चार सेमीफाइनल में पहुंच सकती हैं, जैसा कि बाकी प्लेयरों का भी कहना है, तो उनमें कोई भी सरप्राइजिंग प्लेयर नहीं है, यानी कि हम उनकी प्लेइंग स्किल को जानते हैं कि वो कैसा खेलते हैं। जैसे आज का ही हम देख लें, मिलर के बारे में जानते हैं, लियाम लिविंगस्टोन हो गए, कगिसो रबाडा हो गए, आ, अगर हम बेन स्टोक्स का आप कह रहे हैं कि आज बेन स्टोक्स खेल रहे हैं, तो आज ये सब सरप्राइजिंग प्लेयर नहीं है, परफॉर्म करते ही करते हैं, नाम भी यहाँ पर चल रहे हैं। अगर हम डीकॉक की बात करें तो वो भी खेलते ही हैं, और मिलर है, मिलर भी, क्योंकि इन सब की जो प्लेइंग है वो हम आईपीएल में देख चुके हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल, तो ये सरप्राइजिंग नहीं है। तो ऐसे में आपको पता है कि ये प्लेयर अगर मैदान में आएगा तो इनसे तो गेम की उम्मीद हम करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिराज ने एक ओवर में चार विकेट ले लिए तो वो सरप्राइजिंग प्लेयर थे, लेकिन अभी कुछ खास वो नहीं कर पा रहे हैं टीम में, फिलहाल रन दे रहे हैं, विकेट भी ले रहे हैं, ऐसा हम कह सकते हैं। तो आ, कमल, अब हम देखें, मान के चले आज के अगर हम साउथ अफ्रीका की बात करें तो ये जो टीम आपको नजर आ रही है यहाँ पर क्या लग रहा है, साउथ अफ्रीका में अगर आज कप्तान नहीं खेल रहे हैं तो क्या इसका नुकसान होगा?
होगा क्योंकि टीम बहुत एक्सपीरियंस है और बवूमा का परफॉर्मेंस कुछ खासा रहा नहीं है इस टूर्नामेंट में अब तक जो उनसे उम्मीद की जा रही थी, क्योंकि डिकॉक एक तरह से अगर मोर्चा संभालते हैं तो बवूमा बहुत स्लो बल्लेबाजी कर रहे थे और उस चक्कर में अपना विकेट गंवा दे रहे थे।
हम्म हाँ। हम्म
तो कहीं ना कहीं नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन मुकाबला बहुत कांटे का होगा क्योंकि दोनों ही टीमों में बिग हिटर्स है। इंग्लैंड की टीम चाहेगी कि वो वापसी करके कम से कम अपने दो अंक अर्ज करे और जो उम्मीद है सेमीफाइनल की उसको लगभग जिंदा रखे, क्योंकि पाकिस्तान मुझे नहीं लगता कि यहाँ से क्वालिफाई करने के लिए अब देख रही होगी खुद को, क्योंकि उसके मुकाबले अभी बाकी हैं, साउथ अफ्रीका बाकी है, इंग्लैंड बाकी है, न्यूजीलैंड बाकी है और इतनी अच्छी पाकिस्तान की टीम लग नहीं रही कि तीनों टीमों को वो हरा देगी।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हाँ बिल्कुल। हम्म
एक मैच तो उसका हारना तय है, या तो वो ऑस्ट्रेलिया।
बिल्कुल। और कमल, आज पॉइंट्स टेबल पर क्या असर पड़ेगा? अगर कोई दोनों में से कोई भी अगर मैच जीती तो पॉइंट्स टेबल पर क्या डिफरेंस देखने को मिलेगा?
देखिए, फ़ायदा यहाँ पर इंग्लैंड को सीधा सीधा होगा कि वो टॉप चार में आ सकती है आराम से, चार अंक लेके दो अंक और हासिल करके, और साउथ अफ्रीका ऑलरेडी नंबर तीन पर है तो उसके पास भी एक मौका होगा कि वो अपने आप को एक ऐसी पोजीशन में लेके जाए कि अगर आने वाले मुकाबलों में, चाहे वो भारत से मुकाबला हो या ऑस्ट्रेलिया से हो, अगर वो हार भी जाते हैं तो कम से कम सेमीफाइनल की दौड़ में बनी रहे।
हाँ। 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 जी। हम्म।
ये बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है राउंड रॉबिन में कि आपको नौ मैच खेलने को मिलते हैं, ऐसा नहीं है कि लीग राउंड में आप बाहर हो जाएँ।
हम्म।
तो कुछ टीमें हैं जो बाहर होने की कगार पर आ चुकी हैं या आ सकती है। श्रीलंका जैसे तीन मैच खेले हैं, तीनों हार चुकी है, मुझे लगता नहीं कि इसके लिए आने वाले समय में कुछ बाकी है इस टूर्नामेंट में।
बिल्कुल। हाँ।
बांग्लादेश हो गया, अफगानिस्तान हो गया, पाकिस्तान भी कहीं ना कहीं इस लिस्ट में शामिल हो सकता है अगर एक मैच और वो हार गए तो।
हम्म। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कमल बातचीत करने के लिए और जानकारी देने के लिए। तो एक तरह से देखा जाए तो दो मैच आज होने हैं, काफी रोमांचक मैच है। आज के मैच को लेकर क्या कुछ कहेंगे शॉर्ट में कि कौन जीत सकती है दोनों में से?
बिल्कुल आ, मुझे आ, ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं इंग्लैंड के सामने यहाँ पर मुसीबत खड़ी होने वाली है, आ, क्योंकि जिस तरीके से साउथ अफ्रीका की टीम क्योंकि शानदार प्रदर्शन कर रही है, वो मुझे ये कॉन्फिडेंस दे रही है कि वो एक बड़ा स्कोर, बड़ा टारगेट देगी और ऐसे में इंग्लैंड के लिए जीतना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
हम्म हम्म बिल्कुल। हाँ। हम्म हम्म बिल्कुल। हाँ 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 मुश्किल हो। चलिए ठीक है, इस पर नजर बनी रहेगी। तो क्रिकेट का महाकुंभ आप देख रहे थे, पल पल की अपडेट लगातार हम आपको देते रहेंगे। खबरों के लिए बने रहिए Haryana News पर। नमस्कार।